नमस्कार दोस्तों, वो कहते हैं ना, सिर्फ है मैं ही क्यों डरूं तुझे खोने से, सिर्फ है मैं ही क्यों डरूं तुझे खोने से, कभी तो ऐसा हो कि तू भी डरे मेरा ना होने से। नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आपका हार्दिक स्वागत है और मैं प्रदीप कुमार आपके सामने प्यारे बच्चों आज एक और बेहतरीन लेक्चर लेकर आया हूँ। ठीक है, और जो आपका बैच चल रहा है इसमें हरियाणा जी के, मैंने आपको कहा था हरियाणा जी के, इंडिया जी के, polity सारी चीज़ें मैं भी करवाऊंगा, <clears throat> अलग सर की भी चल रही है। तो आज हमारा पॉलिटिकल साइंस का लेक्चर रहेगा और साथ में यहाँ पर हरियाणा जी के भी आपकी कंप्लीट होगी, इसमें कोई दो राय नहीं है। पॉलिटिकल साइंस के तीन वीडियोस जैसे हमने डाले थे, आज हम है ना जय माँ सरस्वती का नाम लेके भारतीय संविधान की विशेषताएं पढ़ेंगे। क्या पढ़ेंगे? भारतीय संविधान की विशेषताएं पढ़ेंगे। आज का हमारा टॉपिक क्या रहेगा प्यारे बच्चों? भारतीय संविधान की विशेषताएं। अब आप कहोगे सर भारत हमें कोई लिखना थोड़ी है। प्यारे बच्चों लिखना नहीं है, लेकिन विशेषताओं से क्वेश्चन पक्के बनेंगे। ठीक है, विशेषताओं से क्वेश्चन किस प्रकार से बनेंगे कि भारत में कैसी शासन प्रणाली है, अध्यक्षात्मक है, संसदीय है, इनमें से नहीं है। तो आप कहोगे भारत में संसदीय शासन प्रणाली है। भारत में कैसी नागरिकता है, एकल नागरिकता। ये भारतीय संविधान की विशेषताएं हैं। और भारत में संविधान ने हमें क्या दिए हैं? मौलिक कर्तव्य। लास्ट तक पढ़ते जाओगे ना तो एक एक चीज आपकी बिल्कुल क्लियर हो जाएगी। तो भारतीय संविधान की प्रस्तावना पढ़ने से पहले हमने आपको बताया कि भारत का संविधान है ना कब बनकर तैयार हुआ था, 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को हमारा संविधान है ना बनकर क्या हो गया था, तैयार हो गया था। गुरुजी कितना टाइम लगा था? बचपन से पढ़ते आ रहे हैं, दो वर्ष ग्यारह महीने और अठारह दिन लगे थे। दो वर्ष ग्यारह महीने अठारह दिन लगे थे। तो लगभग है ना कितना टाइम लगा था, तीन वर्ष लगे थे। एग्जैक्ट टाइम आएगा दो वर्ष ग्यारह महीने और अठारह दिन लगे थे। मैंने आपको बताया था कि भारत का संविधान बनाने के लिए एक समिति थी, परामर्श समिति थी, और परामर्श समिति ने ना लगभग है ना कितने देशों का दौरा किया, साठ देशों का दौरा किया। बाद में उन्होंने एक रिपोर्ट सौंप दी अपनी केंद्रीय विधानमंडल को सौंप दी, और एक रिपोर्ट है ना उन्होंने ना राज्य विधानमंडल को सौंप दी। किस विधानमंडल को सौंप दी? राज्य विधान, राज्य विधान मंडल को एक रिपोर्ट सौंप दी। और बाद में इन दोनों की रिपोर्ट जब परामर्श समिति के पास आई, परामर्श समिति ने किसे सौंप दी? संविधान सभा को सौंप दी। और संविधान सभा ने ये रिपोर्ट किसको सौंप दी? जो संविधान सभा का संवैधानिक सलाहकार था वी एन राव को सौंप दी। और वी एन राव ने ना दिन रात इसका क्या किया, अध्ययन किया। और बाद में बी एन राव ने दोबारा किसको सौंप दी, संविधान सभा को सौंप दी। और संविधान सभा ने सोचा वी एन राव के पास ऊपर प्रेशर नहीं है, तो उन्होंने रिपोर्ट दोबारा किसको सौंप दी, इस रिपोर्ट की जांच करने के लिए एक समिति का गठन किया, जिसे हम इतिहास में प्रारूप समिति के नाम से जानते हैं, जो 29 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को बनी थी। कौन सी समिति बनी थी? प्रारूप समिति बनी थी। प्रारूप समिति कब बनी थी? 29 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को। कौन सी समिति बनी थी? प्रारूप समिति बनी थी, जिसे आप ड्राफ्ट कमेटी बोलते हो। और इस समिति ने ना इस पर आपको बताया था, इस पर तीन वाचन हुए थे, ठीक है। और ये भी आ सकता है प्यारे बच्चों, भारत के संविधान में ना कितने अधिवेशन हुए थे? ग्यारह अधिवेशन हुए थे। संविधान बनने में दो वर्ष ग्यारह महीने अठारह दिन लगे ना, तो इसमें ना कितने अधिवेशन हुए थे? ग्यारह अधिवेशन हुए थे। कितने अधिवेशन हुए थे इसमें? ग्यारह अधिवेशन हुए थे। जैसे आप कहते हो संविधान सभा की पहली बैठक नौ दिसंबर को हुई उन्नीस सौ छियालीस को, दूसरी ग्यारह दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को, तीसरी तेरह दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को। ये अधिवेशन नहीं थे। जैसे पहला अधिवेशन ये आ सकता है नौ से तेईस दिसंबर तक चला था, नौ से तेईस दिसंबर तक चला था। दूसरा अधिवेशन बीस जनवरी से लेकर पच्चीस जनवरी उन्नीस सौ सैंतालीस ये तक चला था। और ये कब था? उन्नीस सौ छियालीस में। तो इसको हम क्या बोल सकते हैं? एक कंप्लीट अधिवेशन बोल सकते हैं। ऐसे कितने अधिवेशन हुए थे? ग्यारह अधिवेशन हुए। और मैंने बताया कि छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास को हमारा संविधान बनकर तैयार हुआ। उसमें दो सौ चौरासी व्यक्तियों ने क्या किए थे? साइन किए थे। तो आगामी एग्जाम में ये आ सकता है कि इन दो सौ चौरासी व्यक्तियों में एक एग्जाम में पूछा गया था प्यारे बच्चों कि इनमें से ना कितनी महिलाएं थी, ठीक है। क्योंकि प्यारे बच्चों मैंने आपको बताया था कि हमारे संविधान में ना जो चुनाव हुआ था ना दो सौ छियानवे सीटों पर, उसमें कितनी महिलाएं थी? तो टोटल है ना पंद्रह महिलाएं थी, ठीक है। टोटल कितनी महिलाएं थी उसमें? पंद्रह। हमारे संविधान में स्टार्टिंग में ना जब चुनाव हुआ था ना उसमें कितनी महिलाओं ने चुनाव जीता था? तो टोटल पंद्रह ने जीता था। अब वो पूछेगा जब सिग्नेचर हुआ था ना छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास को, जब हमारा संविधान बनकर तैयार हो गया, तो उस टाइम कितनी महिलाएं थी उसमें? आठ। इन दो सौ चौरासी में तो कितनी थी? आठ थी। और दो सौ छियानवे में टोटल पूछे तो उस टाइम कितनी महिलाएं थी जब चुनाव हुआ, तो उस टाइम पंद्रह थी। लेकिन जब छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास को हमारा संविधान है ना वो क्या हो गया, बनकर तैयार हो गया, लेकिन लागू नहीं किया, लेकिन अंगीकृत किया, लागू करने में अंतर होता है। क्योंकि प्यारे बच्चों छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास को ना हमने संविधान को क्या कर, लागू 26 जनवरी को होगा लेकिन अपना लिया था, अंगीकृत कर लिया, इसीलिए 26 नवंबर को हम कौन सा दिवस मनाते हैं? विधि दिवस मनाते हैं। या कौन सा दिवस मनाते हैं? कानून दिवस मनाते हैं। हम 26 नवंबर को कौन सा दिवस मनाते हैं? विधि दिवस मनाते हैं। या कानून दिवस हम कब मनाते हैं? 26 नवंबर को मनाते हैं। और कल जैसे रिपब्लिक डे था वो कब मनाते हैं? 26 जनवरी को मनाते हैं। मैंने बताया था प्यारे बच्चों, 31 दिसंबर 1929 को एक लाहौर अधिवेशन हुआ था। कौन सा अधिवेशन हुआ था? लाहौर अधिवेशन हुआ था। किस नदी के किनारे हुआ था? रावी नदी के किनारे लाहौर अधिवेशन हुआ। उसमें कहा गया हम आने वाली 26 जनवरी 1930 को क्या बनाएंगे? स्वतंत्रता दिवस बनाएंगे। तो इस उस दिन टाइम तो प्यारे बच्चों स्वतंत्रता दिवस बनाया गया और इस तारीख को जिंदा रखने के लिए हमारा संविधान 26 जनवरी 1950 को लागू किया गया। इसीलिए 26 जनवरी को हम कौन सा दिवस मनाते हैं? गणतंत्र दिवस मनाते हैं। कौन सा दिवस मनाते हैं? रिपब्लिक डे मनाते हैं। तो प्यारे बच्चों वो पूछेगा 26 नवंबर को जिस दिन संविधान बनकर तैयार हुआ उस दिन क्या मनाते हैं? विधि दिवस मनाते हैं। विधि दिवस या कानून दिवस के रूप में मनाते हैं। विधि दिवस या कानून दिवस के रूप में मनाते हैं। और 26 जनवरी को हम कौन सा दिवस मनाते हैं? रिपब्लिक डे मनाते हैं। कौन सा दिवस मनाते हैं प्यारे बच्चों? गणतंत्र दिवस या रिपब्लिक डे मनाते हैं। कब मनाते हैं? 26 जनवरी को। यहाँ से आगामी एग्जाम में क्या आ सकते हैं? क्वेश्चन आ सकते हैं। मैं तो कहता हूँ किसी भी एग्जाम में क्वेश्चन आए ना तो एक बार जो क्वेश्चन आए उसे अच्छे से आपको प्रिपेयर करना है। ये तो हमारा संविधान का क्या था? मूल ढांचा था। अब प्यारे बच्चों हमारे संविधान की विशेषताओं से और क्या क्वेश्चन बन सकते हैं? एक क्वेश्चन ये बनेगा, सबसे इंपॉर्टेंट है कि जो हमारा ना संविधान है ना, ठीक है, मैंने बताया था संविधान सभा को कब भंग कर दिया गया? 24 जनवरी 1950 को संविधान सभा की क्या हुई थी? अंतिम बैठक हुई थी। क्या हुई थी? अंतिम बैठक हुई थी। और उसके बाद संविधान सभा को भंग कर दिया गया। इस दिन हमने राष्ट्रपति का पद अपनाया। लास्ट लेक्चर में आपने सुना होगा, राष्ट्रपति का पद अपनाया। इस दिन हमने राष्ट्रीय गान अपनाया और इस दिन हमने क्या अपनाया था? राष्ट्रीय गीत अपनाया था। तो हमने कितने पद अपनाए थे? तीन पद अपनाए थे, राष्ट्रपति बनाया अपनाया, राष्ट्रीय गान और राष्ट्रीय गीत। इस दिन हमने कितने पद अपनाए थे प्यारे बच्चों? तीन पद अपनाए थे और संविधान सभा को भंग कर दिया गया। बाद में ना किसका गठन हुआ प्यारे बच्चों? अंतरिम संसद का गठन हुआ। ये अंतरिम संसद किसका काम करती थी? तो प्यारे बच्चों एक तो जैसे कानून बनाने के लिए आज एक राष्ट्रपति होता है, एक लोकसभा होती है और एक क्या होती है? राज्यसभा होती है। क्या होती है? राज्यसभा होती है। लेकिन उस टाइम है ना राष्ट्रपति तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे, लेकिन लोकसभा और राज्यसभा दोनों का संयुक्त काम करने का जिम्मा किसका था? तो दोनों का संयुक्त काम करने का जिम्मा था अंतरिम संसद के पास था, ठीक है। क्योंकि ये ना आपको पता है प्यारे बच्चों, अप्रैल उन्नीस सौ बावन तक इसने काम किया और बाद में ना मई उन्नीस सौ बावन में ना जब चुनाव का रिजल्ट आ गया तो हमारी नई है ना संसद का गठन हुआ, जिसमें लोकसभा और राज्यसभा बन गई। ये कब बनी? मई उन्नीस सौ बावन में बनी। तब तक जो काम है ना सारा कानून निर्माण की जो छोटी मोटी प्रक्रिया थी राष्ट्रपति के साथ मिलकर, वो कौन कर रही थी? अंतरिम संसद कर रही थी। तो हमारे अब, अब बात आती है जो हमारा मूल संविधान था ना, इस बात को याद कर लेना, मूल संविधान। तो मूल संविधान हम किसको कहेंगे? तो मूल संविधान वही होगा छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास को, जिस दिन हमारा संविधान बनकर तैयार हुआ था ना, ये मूल संविधान ही था। इसमें प्यारे बच्चों तीन सौ पिचानवे क्या थे? अनुच्छेद थे, और इसमें ना आठ क्या थी? अनुसूचियां थी। अनुसूचियां कितनी थी? अनुसूचियां आठ थी। और मूल संविधान के भाग कितने थे? बाईस भाग थे। अभी जो हमारा संविधान है ना वो वर्तमान या प्रेजेंट कॉन्स्टिट्यूशन रहेगा। इसमें ना प्यारे बच्चों अनुच्छेद तो अभी भी कितने हैं, अगर मैं यहाँ पर मैं वर्तमान लिख दूं ना तो वर्तमान में भी ना, वर्तमान में भी तीन सौ पिचानवे क्या है? आर्टिकल है, अनुच्छेद है। गुरुजी उसके बाद तो बहुत जुड़ गए, मानता हूँ साढ़े चार सौ प्लस है, लेकिन ना जैसे हमने मौलिक कर्तव्य जोड़ा जो मूल संविधान में नहीं था, बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा सरदार स्वर्ण सिंह समिति की सिफारिश पर जोड़ा गया, उसको संविधान के भाग चार ए में जोड़ दिया गया, यानी इक्यावन ए में मौलिक कर्तव्यों को जोड़ा गया। तो उसमें ए बी सी में कुछ भी जोड़ दे प्यारे बच्चों, वो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन अनुच्छेद आज भी तीन सौ पिचानवे है। हाँ, अनुसूचियां बारह हो गई है। मैंने बताया था नौवीं अनुसूची है ना उन्नीस सौ इक्यावन में जोड़ी गई थी। कब जोड़ी गई थी? पहले संविधान संशोधन द्वारा। ये भूमि सुधार से संबंधित थी। दसवीं अनुसूची उन्नीस सौ पिचासी में जोड़ी गई थी, बावनवें संविधान संशोधन द्वारा। ये दल बदल पर क्या लगाती थी? रोक। ग्यारहवीं अनुसूची उन्नीस सौ बानवे में जोड़ी गई थी, ये पंचायती राज से संबंधित थी, लागू उन्नीस सौ तिरानवे में हुई थी। और बारहवीं अनुसूची है ना ये प्यारे बच्चों, ये, ये बेहतर आप पढ़ोगे ना उन्नीस सौ बानवे में ही ना ये चौहत्तर, ये तिहत्तरवां संविधान संशोधन, ये चौहत्तरवां, ये किससे रिलेटेड थी? शहरी स्वशासन से। लास्ट लेक्चर में मैंने भारतीय संविधान की अनुसूची आपको बताई थी। तो मूल संविधान में ना तो वो वर्तमान संविधान पूछेगा तो बारह अनुसूची है, लेकिन मूल संविधान की अगर वो बात करें ना, आप कहोगे गुरुजी मूल संविधान में आठ अनुसूचियां थी और वर्तमान में कितनी है? बारह। स्टार्टिंग में पहली अनुसूची में संघ व वो राज्य व केंद्र शासित प्रदेश का वर्णन था। दूसरी अनुसूची में पदाधिकारियों के वेतन व भत्ते थे। तीसरी अनुसूची में पदाधिकारियों की शपथ का वर्णन था। चौथी अनुसूची में राज्यसभा के सदस्यों का प्रतिनिधित्व का वर्णन था। पांचवी अनुसूची में एससी और एसटी के शासन का वर्णन था। छठी अनुसूची में एसटी के चार एरिया असम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम का वर्णन था। सातवीं अनुसूची शक्तियों का विभाजन से संबंधित थी। आठवीं अनुसूची मानक भाषा से संबंधित थी। तो मूल संविधान में आठ अनुसूची थी, वर्तमान में कितनी है? बारह अनुसूची है। ये चीजें आपको याद रखनी है। उन्नीस सौ बानवे के बाद कोई नई अनुसूची नहीं जोड़ी गई। जो तिहत्तरवां और चौहत्तरवां संविधान संशोधन हुआ, एक पंचायती राज से संबंधित था, एक शहरी प्रशासन से संबंधित था। ये चीजें है ना, इतना डिटेल में पढ़ क्यों पढ़ा रहे हो सर जी? क्योंकि आज एग्जाम में प्यारे बच्चों डिटेल में चीजें आने लग गई है, तो थोड़ा सा ना खुद को हमें और गहराई में जाना होगा। जितनी गहराई में हम जाएंगे ना तो हमारे लिए प्यारे बच्चों बहुत ज़्यादा बेनिफिट होने वाला है। ठीक है, अब हम जैसे पूछा गया था एक एग्जाम में, ये पूछने का काम किया गया था कि किस आर्टिकल में कहा गया कि हमारा संविधान 26 जनवरी 1950 को लागू होगा। हमारा संविधान 26 जनवरी 1950 को लागू होगा। ये तीन सौ चौरानवे आर्टिकल में, तीन सौ चौरानवे अनुच्छेद में कहा गया कि हमारा संविधान है ना वो 26 जनवरी 1950 को लागू होगा। या रिपब्लिक डे कब मनाया जाएगा? 26 जनवरी को। और तीन सौ तिरानवे में ना हमारे संविधान को क्या नाम दिया गया? भारत का संविधान। आर्टिकल तीन सौ तिरानवे में कहा गया जो संविधान होगा ना इसे किस नाम से जाना जाएगा? भारत का संविधान के नाम से जाना जाएगा। संविधान को किस नाम से जाना जाएगा? भारत के संविधान के नाम से संविधान को जाना जाएगा। तीन सौ चौरानवे में कहा गया संविधान है ना 26 जनवरी 1950 को लागू किया जाएगा। किस तारीख को जिंदा रखने के लिए? 31 दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस को जो लाहौर अधिवेशन हुआ उसमें कांग्रेस ने पूर्ण स्वराज्य की मांग उठाई और उसको जिंदा रखने के लिए हमने कहा कि हमारा संविधान है ना वो कब लागू की, इसमें तीन सौ तिरानवे में कहा गया कि भारत का संविधान होगा और तीन सौ चौरानवे में कहा गया वो लागू 26 जनवरी 1950 को किया जाएगा। ये थोड़ा सा और गहराई में जाकर सोचने वाली बात है। तो गोताखोर है ना अगर न समुद्र के किनारे बैठ जाए ना तो कभी मोती नहीं लाएगा, मोती लाने के लिए उसे ना नदी में उतरना पड़ेगा। एक प्यारे बच्चों अब है ना सबसे इंपॉर्टेंट बात आती है, अब हम भारतीय संविधान की क्या पढ़ेंगे विशेषताएं, salient feature of Indian constitution, क्या क्या चीजें इसमें रहेगी। एक आता है प्यारे बच्चों, हमारा संविधान सबसे लंबा यानी विश्व का सबसे लंबा व लिखित संविधान है। हमारा संविधान, हमारा संविधान, हमारा संविधान विश्व का, विश्व का सबसे लंबा लिखित संविधान है, सबसे लंबा क्या है? लिखित संविधान है। तो इसका मतलब क्या होता है सर, लिखित के आप क्यों कह रहे हो? तो संविधान दो प्रकार के होते हैं, एक होता है लिखित और एक होता है मौखिक बोल सकते हो या अलिखित बोल सकते हो। तो लिखित संविधान भारत का रहेगा और अलिखित संविधान किसका रहेगा प्यारे बच्चों? ब्रिटेन का रहेगा। तो ब्रिटेन के संविधान है ना, उसमें कुछ भी लिखा नहीं हुआ। पाकिस्तान का, अमेरिका का, न्यूजीलैंड, इन सभी का संविधान क्या होता है? लिखित होता है। अलिखित संविधान ब्रिटेन का होता है, वहां पर जो बोल दिया जाए वही क्या होता है? कानून होता है। तो ये भारतीय संविधान की सबसे बड़ी विशेषता है कि भारत का संविधान विश्व का क्या रहेगा? सबसे लंबा लिखित संविधान रहेगा। क्यों लंबा है प्यारे बच्चों? इसमें तीन सौ पिचानवे आर्टिकल थे ना, उनमें से ढाई सौ अनुच्छेद हमने ना भारत सरकार अधिनियम उन्नीस सौ पैंतीस से उठाए थे। भारत सरकार अधिनियम उन्नीस सौ पैंतीस से उठाए। वो भारत का ऐसा संविधान था जो अंग्रेजों के द्वारा लिखा गया। तो ढाई सौ तो वहां से आ गए, तो खुद हमने लगभग एक सौ पैंतालीस खुद के जोड़े, तो ये भारत का संविधान क्या हो गया? लंबा हो गया। तो भारत का संविधान विश्व का सबसे लंबा क्या रहेगा? लिखित संविधान रहेगा। ये क्वेश्चन आता है, भारत का संविधान कैसा संविधान है, लिखित तो अलिखित पूछे तो ब्रिटेन हो जाएगा। एक पूछा जाता है प्यारे बच्चों, हमारे संविधान में ना, मूल संविधान में, ये तो मैंने डिस्कस कर लिया कि तीन सौ पिचानवे अनुच्छेद थे, आठ है अनुसूचियां थी, बाईस भाग थे। तो वो मूल संविधान या तो छब्बीस नवंबर को कंसीडर करेगा या छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को लागू हुआ, उस टाइम भी तीन सौ पिचानवे अनुच्छेद, आठ अनुसूचियां और बाईस भाग थे। और वर्तमान की बात करूं तो अनुसूचियां चार बढ़ा देना, बाकी है ना भाग भी कितने हो गए, लेकिन आज भी बाईस भाग काउंट किए जाते हैं। तो ये चीजें है ना क ख ग या ए बी सी में जुड़ती जाएगी, लेकिन है उतने ही, चार अनुसूचियां नई जोड़ी गई है। तो ये चीजें आपको याद रखनी है प्यारे बच्चों। कोई भी क्वेश्चन आए ना, थोड़ा डिटेल में जाने की जरूरत है। एक भारत में ना, भारत में संविधान में क्या है, भारत के, भारत में क्या है, संविधान सर्वोच्च है। देखो भारत में, भारत में संविधान सर्वोच्च है। भारत में संविधान क्या होता है, सबसे ऊपर है। और संविधान में, संविधान में ये देखो यहां लिख देता हूं प्यारे बच्चों, कॉन्स्टिट्यूशन में, संविधान में सर्वोच्च जनता है। संविधान में सर्वोच्च क्या है, जनता। संविधान में सर्वोच्च क्या रहेगी, जनता रहेगी। दोनों बातें सुनो, भारत में क्या है, संविधान सर्वोच्च है। भारत में क्या सर्वोच्च है, संविधान सर्वोच्च है। और संविधान में सर्वोच्च क्या रहेगी प्यारे बच्चों, संविधान में सर्वोच्च क्या रहेगी? जनता रहेगी। अब कैसे कहोगे वो क्वेश्चन, अब आप कहोगे सर ये तो लिखने वाला, यहाँ से तो क्वेश्चन बनेगा कि भारत में सर्वोच्च कौन है। आप ऑप्शन में राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, प्रधानमंत्री या इनमें से कोई नहीं, आप कहोगे इनमें से कोई नहीं। भारत में संविधान सर्वोच्च है, प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति वो भी संविधान के दायरे में ही आते हैं। और संविधान में सर्वोच्च कौन है? तो संविधान में सर्वोच्च कौन रहेगी? जनता रहेगी। जो भी फैसले संविधान लिखा जाता है वो जनता के हित में लिखा जाता है। ये भारतीय संविधान की बहुत बड़ी विशेषता है कि भारत में, भारत में तो संविधान सर्वोच्च है और संविधान में सर्वोच्च क्या रहेगी? पब्लिक रहेगी या जनता संविधान में क्या रहेगी? सर्वोच्च रहेगी। और भारत में सबसे इंपॉर्टेंट है एकल नागरिकता है। भारत में कौन सी नागरिकता रहेगी? भारत में एकल नागरिकता है। कौन सी नागरिकता है? एकल नागरिकता है, जिसे आप सिंगल सिटीजनशिप बोलोगे। क्या बोलोगे? सिंगल सिटीजनशिप। एक सिंगल सिटीजनशिप होती है, एक ड्यूल सिटीजनशिप होती है। अब आप कहोगे प्यारे बच्चों ड्यूल कैसी होती है? जैसे अमेरिका का एग्जाम्पल उठाता हूं, लगभग 50 प्लस अमेरिका में स्टेट है, तो अमेरिका में ना 50 प्लस अगर स्टेट है ना, तो अमेरिका का नागरिक है ना, पहले तो आ, क्या होगा, एक तो अमेरिका का नागरिक है और दूसरा ना उस क्या है राज्य का, वॉशिंगटन डीसी वगैरह कुछ भी आप लगा सकते हो, दूसरा उसे राज्य का नागरिक है, तो वो प्यारे बच्चों उसको ना राज्य की नागरिकता अलग से लेनी पड़ेगी और अमेरिका की नागरिकता अलग से लेनी पड़ेगी। तो वो दूसरे मतलब राज्य में जमीन वगैरह नहीं खरीद सकता, उसे एकल नागरिकता है। और भारत है वो वहां पर दोहरी नागरिकता है, तो अमेरिका में दोहरी नागरिकता और भारत में कौन सी रहेगी? एकल नागरिकता है। आपका हरियाणा में जन्म हुआ तो भी आप भारत के नागरिक हो, आपका पंजाब में जन्म हुआ तो भी आपको भारत के नागरिक हो। ये नहीं है कि आपको पंजाब की नागरिकता अलग से लेनी पड़ेगी या भारत की नागरिकता अलग से। आपका भारत के किसी भी हिस्से में जन्म हुआ हो तो आप किसके नागरिक हो? भारत। इसमें एक अपवाद होता था जम्मू कश्मीर, क्योंकि उनका संविधान 26 जनवरी उन्नीस सौ सत्तावन को अलग से बनाया गया था। लेकिन ना अब प्यारे बच्चों जम्मू कश्मीर है ना, उसका जो आर्टिकल 370 है ना वो अबोलिश यानी उसको हटा दिया गया है। अब है ना जो आपका जन्म कहीं पर भी हुआ है ना तो आप भारत के नागरिक हो। पहले अपवाद होता था जम्मू कश्मीर या आर्टिकल 370 होता था, अब उसे हटा दिया गया है। तब ये भारत के संविधान की सबसे बड़ी विशेषता है कि भारत में ना सिंगल सिटीजनशिप है। ऐसे भी आपसे पूछा जा सकता है प्यारे बच्चों, न, नागरिकता का वर्णन संविधान के भाग दो में है और संविधान का भाग दो मैं आपको बड़े अच्छे से करवाऊंगा। अब प्यारे बच्चों केंद्र व राज्य में ना दोनों में कौन सी शासन प्रणाली है? संसदीय। केंद्र व केंद्र व राज्य में, केंद्र व राज्य दोनों में कौन सी शासन प्रणाली रहेगी? संसदीय शासन प्रणाली रहेगी। कौन सी शासन प्रणाली रहेगी? केंद्र व राज्य दोनों में कौन सी शासन प्रणाली है प्यारे बच्चों? संसदीय शासन प्रणाली है। केंद्र में भी संसदीय शासन प्रणाली रहेगी, राज्य में भी कौन सी शासन प्रणाली रहेगी? संसदीय शासन प्रणाली रहेगी। एक होती है प्यारे बच्चों अध्यक्षात्मक शासन प्रणाली, अध्यक्षा अध्यक्षात्मक शासन प्रणाली। उसमें क्या होता है, जैसे अमेरिका में अध्यक्षात्मक शासन प्रणाली है तो अमेरिका में ना सारी पावर है ना वो किसके पास रहेगी? राष्ट्रपति के पास है रहेगी। बाइडेन लगा लो, बराक ओबामा लगा लो, ठीक है, कोई भी मतलब अमेरिका में जो पावर होती है ना, ठीक है, वो सारी की सारी किसके पास होती है? राष्ट्रपति के पास होती है। लेकिन भारत में ऐसा नहीं है। भारत में संसदीय शासन प्रणाली है, जैसे विधानसभा, विधान परिषद है, लोकसभा, राज्यसभा है। और भारत में सर्वोच्च अगर मैं बात करूँ ना, नाम मात्र की शक्ति राष्ट्रपति में है, वास्तविक प्रधानमंत्री में है। राज्य की बात करूं तो नाम मात्र राज्यपाल है, वास्तविक कौन है? मुख्यमंत्री है। तो भारत में के लोकसभा, राज्यसभा, विधानसभा, विधान परिषद है, वहां पर मतलब जनता के द्वारा प्रतिनिधि चुने जाते हैं बहुत हद तक। तो भारत में कैसी शासन प्रणाली है? संसदीय शासन प्रणाली है। ये पेपर में बहुत ज्यादा बार पूछा जाने वाला क्वेश्चन है कि भारत में कैसी शासन प्रणाली है। तब आप कहोगे गुरुजी भारत में कौन सी शासन प्रणाली रहेगी? संसदीय शासन प्रणाली कहाँ पर रहेगी भारत में? ये आगामी एग्जाम के हिसाब से क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ना, मैं आपके लिए सिंपल सी बनाकर लाता हूँ। एक है ना, हमारे संविधान ने हमें क्या दिए प्यारे बच्चों? हमारे संविधान में ना हमें क्या दिए गए हैं? मूल अधिकार दिए गए हैं। हमें क्या दिए गए हैं? मूल अधिकार दिए गए हैं। और एक हमारे संविधान ने हमें क्या दिया है? मूल कर्तव्य दिए गए हैं। ठीक है, ये भी भारतीय संविधान की क्या है विशेषताएं हैं प्यारे बच्चों। जैसे सरकार ने ना हमें है ना बचाने के लिए हमें क्या दे दिए? मौलिक अधिकार दे दिए। क्या दे दिए हमें? मौलिक अधिकार दे दिए। सरकार ने हमें कौन से अधिकार दे दिए प्यारे बच्चों? सरकार ने हमें कौन से अधिकार दे दिए? मौलिक अधिकार दे दिए। कौन से अधिकार दे दिए सरकार ने हमें? मौलिक अधिकार दे दिए। तो और इस हमारी भी कुछ ड्यूटी है, जैसे राष्ट्रीय गान चल रहा है तो उसका सम्मान करना चाहिए, सार्वजनिक संपत्ति को हमें हानि नहीं पहुंचानी चाहिए। तो हमारे क्या बनते हैं? मूल कर्तव्य बनते हैं। तो सरकार ने तो हमें मूल अधिकार दे दिए, तो हमारा भी दायित्व है। तो प्यारे बच्चों, सरकार ने नागरिकों की रक्षा के लिए मौलिक अधिकार बना दिए और नागरिकों को दायित्व समझाने के लिए फंडामेंटल ड्यूटीज दे दी। तो मौलिक कर्तव्य हमारे मूल संविधान में नहीं थे। यही क्वेश्चन आता है कि मौलिक कर्तव्य हमारे किस में नहीं थे? मूल संविधान में नहीं थे। तो मौलिक कर्तव्य है ना बाद में जोड़े गए थे।
ये बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा 1976 में क्या जोड़े गए थे? मौलिक कर्तव्य जोड़े गए थे। क्या जोड़े गए थे? मौलिक कर्तव्य जोड़े गए थे सरदार स्वर्ण सिंह समिति की सिफारिश पर। सरदार स्वर्ण सिंह, सरदार स्वर्ण सिंह समिति की सिफारिश पर, सरदार स्वर्ण सिंह समिति की सिफारिश पर क्या जोड़े गए थे? मौलिक कर्तव्य जोड़े गए थे। ये हमारे मूल संविधान में मौलिक कर्तव्यों का कहीं पर भी वर्णन नहीं था, तो ऐसे याद कर लेना। तो सरकार ने हमें मूल अधिकार दिए और मूल कर्तव्य, ये हमारे संविधान की क्या है? विशेषताएं हैं। क्या है हमारे संविधान की विशेषताएं हैं? सरकार है ना हर किसी का क्या रखती है प्यारे बच्चों? ध्यान रखती है। और एक आता है भारत में ना त्रिस्तरीय शासन व्यवस्था है। भारत में ना कौन सी शासन व्यवस्था है? भारत में, भारत में त्रिस्तरीय, त्रिस्तरीय शासन, त्रिस्तरीय शासन व्यवस्था रहेगी। भारत में कौन सी शासन व्यवस्था रहेगी प्यारे बच्चों? त्रिस्तरीय शासन व्यवस्था रहेगी। गुरुजी त्रिस्तरीय शासन व्यवस्था कैसे रहेगी? जैसे केंद्र में ना सर्वोच्च क्या होता है? राष्ट्रपति होता है। राज्य में सर्वोच्च क्या होता है? आप कहोगे गुरुजी राज्यपाल होता है। शक्तियां तो इन्हीं में ना, मतलब नाम मात्र की हो लेकिन इन्हीं के नाम से चलता है ना। और गांव में ये त्रिस्तरीय में गांव आ गया और गांव में सरपंच हो गया। क्या हो गया? गांव में सरपंच हो गया। तो हर एक हिस्से का ना अलग क्या होता है? शासन व्यवस्था होती है। हर एक हिस्से की ना क्या होती है? अलग शासन व्यवस्था होती है। तो भारत में कैसी शासन व्यवस्था रहेगी प्यारे बच्चों? तो भारत में ना त्रिस्तरीय शासन व्यवस्था रहेगी। भारत में कैसी शासन व्यवस्था रहेगी? त्रिस्तरीय शासन व्यवस्था रहेगी। ये भारतीय संविधान का क्या है? विशेषताएं हैं। तो भारत में त्रिस्तरीय क्या रहेगी? शासन व्यवस्था रहेगी। ठीक है, केंद्र में जिम्मेवारी अलग के को सौंपी गई है, राज्य में जिम्मेवारी अलग को सौंपी गई है और गांव में जिम्मेवारी अलग इंसान को सौंपी गई है। एक आता है प्यारे बच्चों कि भारत का संविधान है ना, अ, क्या होता है? पार्टली यानी अंशतः, अंशतः, ठीक है, अंशतः लचीला है, लचीला है। और अंशतः भारत का संविधान क्या है? कठोर है। यानी भारत का संविधान प्यारे बच्चों पार्टली, ठीक है, कुछ हिस्सा तो इसका क्या है? लचीला है और कुछ हिस्सा इस संविधान का क्या रहेगा? कठोर रहेगा। आप कहोगे कैसा, कैसे लचीला है, कैसे कठोर है? मैं बता देता हूँ लचीला कैसे है। जैसे कोई कानून बनाना है, ठीक है, कोई कानून बनाना है, ठीक है, कि अब भारत में सपोज करो इंटरनेट होना चाहिए या नहीं होना चाहिए, एग्जाम्पल है, तो सभी इससे एग्री है ना, तो ये क्या है? साधारण बहुमत से पास हो जाएगा कि होना चाहिए, साधारण बहुमत से क्या हो जाएगा, ये एग्जाम्पल दिया है। ऐसे कोई भी कोई अच्छा काम है ना, वो पक्ष भी चाहेगा होना चाहिए, विपक्ष भी चाहेगा होना चाहिए, तो साधारण बहुमत है ना, ये होता है टोटल का वन बाई टू प्लस एक, ठीक है। तो टोटल में हरियाणा में सपोज करो नब्बे विधानसभा की सीटें, नब्बे का वन बाई टू पैंतालीस प्लस एक छियालीस। जैसे सरकार बनाने के लिए जो बहुमत चाहिए ना, उसे ही क्या कहते हैं, साधारण बहुमत कहते हैं। और कि जिसकी सरकार है, चाहे उसने गठबंधन से बनी है, तो वो भी उसको समर्थन करेगी ना, तो कोई भी बिल साधारण बहुमत से पास है हो जाएगा। एक होता है प्यारे बच्चों विशेष बहुमत। क्या होता है, विशेष बहुमत होता है। विशेष बहुमत होता है टोटल का टू बाय थ्री, ठीक है। अब सपोज करो नब्बे का एग्जाम्पल टू बाय थ्री, तो इसका कितना हो गया साठ। तो ये क्या होता है साठ परसेंट। कई बार कोई फैसले पर ना ये मतलब फिफ्टी परसेंट से बात नहीं बनती, हमें साठ परसेंट के साथ जाना पड़ता है। जैसे कोई डिसीजन हो जम्मू कश्मीर से तीन सौ सत्तर हटना चाहिए या नहीं हटना चाहिए, तो विपक्ष है ना, पक्ष को अगर सपोर्ट ना करे ना, तो उस कंडीशन में कई बार विशेष बहुमत नहीं मिल पाता और कानून नहीं बनता। तो इस प्रकार की कंडीशन में ना साठ परसेंट होता है। और कई बार ना विशेष बहुमत के साथ है ना राज्यों का भी, राज्यों का बहुमत लेना पड़ता है, राज्यों का फिफ्टी परसेंट बहुमत। अभी भारत में अट्ठाईस राज्य है तो चौदह राज्यों का भी बहुमत लेना पड़ेगा। तो वो विशेष बहुमत प्लस है राज्यों का बहुमत, बहुत कम फैसलों पर ऐसी नौबत आती है। ये तो आपको पता होना चाहिए साधारण बहुमत क्या होता है, विशेष बहुमत क्या होता है। और कई बार विशेष बहुमत से बात आगे चल जाती है जिसे राज्य का बहुमत लेना पड़ता है। तो हमारा संविधान है ना, अगर कोई साधारण विधेयक से कोई चीज पास है तो वो तो क्या है, लचीला है, फ्लेक्सिबल है। और कोई काम साधारण बहुमत से पास ना हो तो क्या है प्यारे बच्चों, वो कठोर है। तो भारत का संविधान है ना, कोई साधारण से पास हो तो लचीला है, फ्लेक्सिबल है, और रिजिड यानी कठोर क्या है, कोई चीज़ से विशेष बहुमत लेना पड़े तो वो कठोर है। और भारत के संविधान ने हमें क्या दिया है, सार्वभौमिक, सार्वभौमिक, सार्वभौमिक। इससे पहले ना सार्वभौमिक को मैं बाद में व्यस्त आपको व्यक्त करूंगा, लेकिन इससे पहले एक क्वेश्चन ये बन सकता है कि भारत के संविधान में स्वतंत्र व निष्पक्ष न्यायपालिका है, स्वतंत्र व निष्पक्ष न्यायपालिका, न्यायपालिका रहेगी, स्वतंत्र व निष्पक्ष क्या रहेगी, न्यायपालिका रहेगी। अब जो न्यायपालिका है ना, वो आएगी किसके अंडर में आती है, तो आप कहोगे वो स्वतंत्र है, अगर कोई राष्ट्रपति ने कोई क्राइम किया है ना, ठीक है, कार्यकाल के बाद उसको क्या हो सकती है, सजा हो सकती है। तो स्वतंत्र वह क्या है, निष्पक्ष न्यायपालिका है। तो न्याय है ना वो प्यारे बच्चों किसी से डरता नहीं है। कोई भी फैसला देना हो ना तो न्यायपालिका है ना निष्पक्ष रूप से क्या सुनाएगी फैसला। तो भारत की न्यायपालिका क्या रहेगी, स्वतंत्र वह क्या रहेगी, निष्पक्ष। तो भारत में न्यायपालिका कैसी न्यायपालिका रहेगी प्यारे बच्चों, भारत में न्यायपालिका स्वतंत्र वह क्या है, निष्पक्ष है, वो कोई भी फैसला सुनाते टाइम किसी से डरेगी नहीं। तो ये स्वतंत्र व निष्पक्ष न्यायपालिका। एक है सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार, वयस्क वयस्क मता मताधिकार, जिसे आप राइट टू वोट बोल सकते हो। क्या बोल सकते हो प्यारे बच्चों, right to vote, right to vote. हमें वोट वोट को कास्ट करना चाहिए, वोट डालना चाहिए। तो ये सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार है, जिसकी एज है ना 18 वर्ष है ना, और जिसका ना मतदाता सूची में नाम है ना, उसे वोट को कास्ट करने से कोई रोक नहीं सकता, मैं उसे रोक नहीं सकता। तो भारत के संविधान की सबसे बड़ी विशेषता क्या रहेगी, तो भारत के संविधान की प्यारे बच्चों सबसे बड़ी विशेषता यही है कि हमें ना सभी को इक्वलिटी में वोट डालने का क्या है, अधिकार है। पहले है ना ये वोट डालने का अधिकार की एज है ना 21 वर्ष होती थी। कितने वर्ष होती थी, 21 वर्ष होती थी। फिर क्या हुआ, इकसठवां संविधान संशोधन हुआ, उसमें वोट डालने की एज है ना 21 वर्ष से घटाकर कितनी कर दी गई, 18 वर्ष कर दी गई। ये भी पूछा जा सकता है किस संविधान संशोधन से हमारे मतदान करने की एज 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष कर दी गई। तब आप कहोगे इकसठवां संविधान संशोधन था, उसमें ना हमारे मतदान करने की एज है ना वो 21 वर्ष से घटाकर कितनी कर दी गई, 18 वर्ष कर दी गई। ये भी क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है कि मतदान करने की एज 21 वर्ष से घटाकर कितनी कर दी गई थी, 18 वर्ष कर दी गई थी। किस संविधान संशोधन द्वारा कर दी गई थी, इकसठवें संविधान संशोधन द्वारा मतदान करने की एज है ना वो 21 वर्ष से घटाकर कितनी कर दी गई थी, 18 वर्ष कर दी गई थी। वो संविधान संशोधन पूछेगा कौन सा रहेगा, इकसठवां रहेगा। और एक हमारे संविधान की विशेषता है प्यारे बच्चों, भारतीय संविधान में क्या है, प्रस्तावना है। क्या है, प्रस्तावना है, ठीक है। प्रस्तावना में क्या है, प्रीएम्बल है। प्रीएम्बल को मैं अलग से आपको बताऊंगा। जो प्यारे बच्चों 13 दिसंबर 1946 को पंडित जवाहरलाल नेहरू ने जो उद्देश्य प्रस्ताव रखा था ना, और उसी को भारतीय संविधान की क्या बना लिया जाता है, प्रस्तावना बना लिया जाता है। तो ये भारतीय संविधान की प्रस्तावना में हमें ना सारा पता चलता है भारत कैसा है, हम भारत के लोग, भारत को कैसा गणतंत्रात्मक है, ठीक है, कैसे हमें मतलब है अधिकार मिले, वो सारा ना प्रस्तावना में वर्णन मिल जाता है। यानी कोई भी विदेशी नागरिक आएगा ना उसको इतना टाइम नहीं होता, वो तीन सौ पिचानवे अनुच्छेद पढ़े, ठीक है, बाईस भाग पढ़े, बारह अनुसूचियां पढ़े, वो प्रस्तावना अगर पढ़ लेगा ना तो उस प्रस्तावना में भी उसको सारी चीज़ें क्या हो जाएगी, क्लियर हो जाएगी। तो ये भारत के संविधान में ये सारी की सारी चीज़ें रहेगी प्यारे बच्चों। यहाँ से ना मैं तो कहता हूँ हर एग्जाम में ना यहाँ से क्वेश्चन बनते हैं। और मेरी आपसे हाथ जोड़कर विनम्र रिक्वेस्ट है, क्योंकि अब है ना आपके पास टाइम है, ठीक है, अब टाइम है ना तो उसको यूटिलाइज कर लो। तीन चार महीने में ना आपको अच्छे से सारा सिलेबस आपका हो जाएगा। जो टीचर इस बैच में है ना वो कंप्लीट करवा देंगे। और कोविड के चलते थोड़ी दिक्कत आई है, उसके लिए आपको हर एक टीचर का अल्टरनेट है दे रखा है। तो आपसे मेरी यही रिक्वेस्ट है प्यारे बच्चों, अपनी स्टडी को रुकने मत देना किसी भी हाल में। अगर एक बार स्टडी आपकी रुक जाती है ना तो प्यारे बच्चों इसमें ना आपको बहुत गहरा नुकसान होगा। तो आज के लिए प्यारे बच्चों इतना ही रहेगा। हम आपसे कल दोबारा रूबरू होंगे। अगर सेशन अच्छा लगे तो हर बच्चा कमेंट करके बताया करो कि आपकी वीडियो हमें समझ आती है और कहाँ पर दिक्कत है। टेंशन मत लेना, हरियाणा जी के political science, ancient, medieval, modern सारा का सारा इस बैच में मैं आपको प्रोवाइड करवाऊंगा। तो आज के लिए इतना ही है, कल आपसे दोबारा रूबरू होंगे। तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, जय भारत, लव यू ऑल।